Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज हम शेयर करेंगे इस designer velvet dress की कटिंग स्टिचिंग का वीडियो बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और इस वीडियो के रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, जहां पर मैं आपको डेफिनेटली अच्छे से रिप्लाई करूंगी। एंड गाइज़, ये फुल dress मैंने ढाई मीटर वेलवेट फैब्रिक से बनाई है। एक मीटर में मैंने ट्राउज़र पैंट बनाया है, जिसका वीडियो मैं पोस्ट कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और डेढ़ मीटर वेलवेट फैब्रिक से मैंने ये designer kurti with mutton leg sleeve बनाई है। तो टोटल हमारा ढाई मीटर वेलवेट फैब्रिक यूज़ हुआ है। ये फुल साइज़ है, यानी थर्टी सिक्स चेस्ट के लिए ये कुर्ती बनाई है। तो ये यंग गर्ल्स एंड लेडीज़ के लिए ये कुर्ती और ट्राउज़र फिट आएगा। और साथ में मैंने ये सीक्वेंस फैब्रिक लिया है, आधा मीटर से थोड़ा ज़्यादा था। सो ये मेरा वेलवेट सीक्वेंस फैब्रिक है। आप किसी भी तरह का डिज़ाइनिंग फैब्रिक ले सकते हैं। और बचे हुए सीक्वेंस फैब्रिक से मैंने साथ में मास्क बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का ट्यूटोरियल। सो गाइज़, यहाँ पर मेरे पास आप देख सकते हैं ये मेरा ढाई मीटर फैब्रिक है, जिसमें से एक मीटर मैं अपने ट्राउज़र के लिए निकाल लूँगी। सो यहाँ पर डेढ़ मीटर मेरा बचेगा। और साथ में ये मेरा सीक्वेंस फैब्रिक है। सो सीक्वेंस फैब्रिक भी मेरा वेलवेट फैब्रिक है। वेलवेट फैब्रिक के ऊपर ये सीक्वेंस वर्क है इस तरह से। तो ये देखिए, हाफ मीटर से थोड़ा एक्स्ट्रा है। ये एक पट्टी है जिसकी लेंथ सिक्सटीन इंच है। तो देखिए, सबसे पहले मैं इसमें से एक मीटर अपना ट्राउज़र के लिए फैब्रिक निकाल लूँगी। इसके बाद जो मेरा फैब्रिक बचेगा उसकी लेंथ और विड्थ मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। डबल फोल्ड करने के बाद जो इसकी विड्थ है वो थर्टी वन इंच है। टोटल विड्थ इसकी सिक्सटी टू इंच है। अब ये इसकी लेंथ है, तो डबल मैंने कर रखा है किनारे वाली साइड से, यहाँ तक हमारा एक मीटर है। उसके बाद आगे की तरफ हमारा लगभग एटीन नाइनटीन इंच के आसपास है। तो ये डेढ़ मीटर से भी थोड़ा सा कम है। अब देखिए, जिस तरह से हमने डबल फोल्ड करके रखा है उसको अब हम फोर फोल्ड कर लेंगे और इसकी लेंथ ले लेंगे। सो यहाँ पर हम ऊपर की तरफ टॉप पार्ट की लेंथ आगे की तरफ निकाल देंगे, जो मैं पंद्रह इंच रखूँगी। इसके बाद नीचे की तरफ कुर्ती की जितनी भी लेंथ लेनी है उस पर मार्क कर लेंगे। सो यहाँ पर दो इंच के करीब मैं सीमिंग अलाउंस ले लूँगी, तो दो इंच हमारा खर्च हो जाएगा। अब इस मार्क को हम आगे तक इस तरह से ले लेंगे। सो ये लेंथ हम अपने घेरे की लेंथ लेंगे और इस लेंथ पर अब हम कट कर लेंगे। सो ये हमारा घेरा कट हो चुका है। अभी ये फोर फोल्ड है और अब ये हमारा डबल फोल्ड है। अब इसको हम मिडल में से कट कर लेंगे। सो इसके हम दो पार्ट बना लेंगे, फ्रंट और बैक का, इस तरह से। तो ये हमारे दो पार्ट बन चुके हैं। इसके बाद हम किनारे वाली साइड से फैब्रिक को डबल फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो यहाँ से मैं डबल फोल्ड करूँगी और टॉप पार्ट की लेंथ चेक करेंगे। तो देखिए, ये सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंच है।
अब इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। तो टॉप पार्ट की जो विड्थ ली है वो मैंने लगभग ग्यारह, साढ़े ग्यारह इंच ली है चेस्ट के अकॉर्डिंग। दो इंच मैंने सीमिंग अलाउंस लिया है, थर्टी सिक्स इंच पर ये चेस्ट रेडी होगा। अब यहाँ से शोल्डर का हाफ लेंगे जो है सेवन इंच और मार्क कर देंगे। इसके बाद सेवन इंच हम आर्म होल की लेंथ लेंगे और सीधा मार्क कर देंगे और इसी मार्क के आगे से हम चेस्ट का ये लाइन मार्क करेंगे इस तरह से। अब बस्ट का मार्क करेंगे जो है नाइन इंच, तो थर्टी सिक्स इंच चेस्ट है तो नाइन इंच पर हमने मार्क किया है। अब कमर का राउंड लेंगे जो लूँगी मैं साढ़े सात इंच और यहाँ पर मार्क कर देंगे। अब दोनों पॉइंट को इस तरह से लाइन अप कर देंगे एंड आगे की तरफ डेढ़ से दो इंच सीमिंग अलाउंस ले लेंगे। अब देखिए यहाँ से ऊपर की तरफ हम एक इंच का मार्क करेंगे और इस मार्क को पीछे की तरफ कर्व देते हुए इस तरह से मार्क करते जाएंगे, जिससे हमारी जो कमर की साइड से गोलाई प्रॉपर आएगी। अब यहाँ से हम बैक आर्म होल की मार्किंग कर लेंगे। सो अब हमने इस मार्किंग पर कटिंग कर लेनी है इस तरह से। इसके बाद देखिए हम अपना सीक्वेंस वाला वेलवेट फैब्रिक लेंगे और उसको डबल फोल्ड करेंगे और फोल्डेड साइड दोनों की एक तरफ रखनी है हमने और इसकी लेंथ को हमने इसके बराबर लेना है। टॉप पार्ट की लेंथ के बराबर हमने इसको कट कर लिया है। दोनों की फोल्डेड साइड एक तरफ रखेंगे और ओपन साइड एक तरफ रखेंगे इस तरह से। अब देखिए कमर की साइड से हमने अच्छे से मिला लिया है। अब यहाँ से मैं साढ़े चार इंच की विड्थ पर एक मार्क करूँगी यहाँ से और शोल्डर की तरफ से हम चेक कर लेंगे जहाँ तक हमारा शोल्डर आएगा, यहाँ पर मार्क कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद फोल्डेड साइड से हम अपने नेक की विड्थ लेंगे। सो मैं यहाँ पर साढ़े तीन इंच नेक की विड्थ लूँगी। आप नेक की विड्थ और लेंथ अपने हिसाब से ले सकते हैं। और जो नेक की लेंथ लूँगी वो मैं साढ़े चार इंच लूँगी। अब नीचे से भी साढ़े तीन इंच पर आगे की तरफ मार्क करेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। इसमें हम अपने नेक की शेप दे देंगे। तो मैं यहाँ पर बोट नेक बना रही हूँ इस तरह से। दोनों नेक हमारे एक साथ बनेंगे। अब देखिए जो हमारे सीक्वेंस फैब्रिक की विड्थ रहेगी वो लगभग छः इंच रहेगी इस तरह से और इस पर मार्क कर लेंगे यहाँ तक। अब इन दोनों मार्क को नीचे से हम इस तरह से मिला लेंगे तो एक इंच में थोड़ा सा तिरछा मार्क आएगा। नीचे हमने साढ़े चार इंच लिया है। अच्छे से डार्क करके अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। सो गाइज बैक और फ्रंट का नेक मैं बराबर बना रही हूँ एक जैसा। अब यहाँ से हम इसकी भी कटिंग कर लेंगे। सो दोनों नेक की हमारी कटिंग एक साथ हो चुकी है, फ्रंट और बैक की। अब जो हमारा सीक्वेंस फैब्रिक है इसकी जो हमारी योक की विड्थ है इसकी भी हम कट कर लेंगे इसको यहाँ से इस तरह से। इसके बाद हम हाफ इंच कंधी डाउन कर लेंगे। सो हमने कंधी डाउन नहीं की थी अभी, तो ये हाफ इंच हमने कंधी डाउन कर ली है। अब बैक वाला पार्ट इसमें से हम निकाल देंगे और फ्रंट वाले पार्ट को हम बराबर मिला के रखेंगे इस तरह से। और यहाँ से हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे।
इस तरह से। अब हमने अपना नेक बनाना है तो देखिए नेक हम सीक्वेंस फैब्रिक के साथ ही बनाएंगे, अलग से कोई पट्टी नहीं लगाएंगे। तो सीक्वेंस फैब्रिक की राइट साइड अंदर की तरफ है, नीचे की तरफ, और वेलवेट फैब्रिक की भी राइट साइड नीचे की तरफ है। इस तरह से यहाँ से एक पैर की सिलाई लगाते हुए हम इसमें छोटे-छोटे नॉचेस लगा लेंगे और इसी तरह से यहाँ से थोड़ा-थोड़ा फैब्रिक अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। इसके बाद हमारे पास जितना भी फैब्रिक बचा है इसको हम डबल फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब हमने इसको फोर फोल्ड कर लेना है। सो गाइज़, जितना भी हमारा फैब्रिक बचा है इसकी लेंथ में हम स्लीव बनाएंगे। सो मैं यहाँ पर मटन लेग स्लीव बना रही हूँ, तो लेंथ में हमें फैब्रिक ज़्यादा चाहिए, तो जितना भी फैब्रिक था मैंने टोटल ले लिया है। अब यहाँ से हम अपनी स्लीव की लेंथ ले लेंगे, जितनी भी आपको स्लीव की रेडी लेंथ चाहिए उस पर मार्क कर लेंगे। तो मैं 21 इंच पर इस तरह से मार्क कर लूँगी आगे की तरफ, और यहाँ से 3 इंच पर मार्क करेंगे और ऊपर से भी हम 3 इंच पर मार्क करके दोनों पॉइंट को इस तरह से आर्म होल की शेप देते हुए मिला लेंगे। तो 3 इंच मैंने आगे की तरफ निकाला है, यहाँ पर मैं सीक्वेंस फैब्रिक लगाऊंगी और ये हमारी विड्थ होगी। तो 9 इंच पर हमारे आर्म होल की विड्थ है। अब पीछे की तरफ देखिए 13 इंच के आसपास हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा है। सो ये पूरा फैब्रिक मैं यूज़ करूँगी अपनी स्लीव में। तो आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपके पास थोड़ा कम है तो कम भी ले सकते हैं और ज़्यादा है तो इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। सो पीछे से जितनी भी ज़्यादा लेंथ लेंगे हम स्लीव में उतनी ही ज़्यादा प्लेट्स आएंगी। अब इसको सीधा मार्क करते हुए हम यहाँ से कर्व शेप देते हुए आर्म होल से इस तरह से मिला लेंगे। सो वीडियो में जिस तरह से दिखाया गया है बिल्कुल उसी तरह से हमने शेप देनी है। तो मटन लेग स्लीव का कुछ इस तरह से शेप आती है। इसके बाद अब हमने अपनी स्लीव ओपनिंग की मार्किंग कर लेनी है। जितनी भी हमें स्लीव के आगे से फिटिंग चाहिए उसमें 1 इंच प्लस करके हम मार्क कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर 5.5 इंच पर मार्क करूँगी, 1 इंच मैंने ऐड किया है फिटिंग के लिए। अब दोनों पॉइंट को इस तरह से लाइन अप कर लेंगे। सो ये हमारी आगे की तरफ बिल्कुल सिंपल स्लीव है। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है, जो हमने मार्किंग की है उस पर हम कट कर लेंगे। सो गाइस, स्लीव के आगे मैं सीक्वेंस फैब्रिक से कफ बनाऊंगी, जिससे मेरी जो स्लीव की लेंथ है 3 इंच और बढ़ जाएगी। अब देखिए यहाँ से हम इस पर कट कर लेंगे। तो ये हमारा स्लीव कट हो चुकी है। इसके बाद इसके सेंटर में एक नॉच लगाएंगे आर्म होल की तरफ से। अब हम इसमें से एक स्लीव निकाल देंगे और मैं यहाँ पर आपको एक स्लीव का पैटर्न बताऊंगी किस तरह से इसको हमने रेडी करना है। सो जो हमारी स्लीव का सेंटर है उसमें हमने प्लेट्स कुछ इस तरह से डालनी है। सो ये प्लेट्स आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, यानी इन प्लेट्स का डायरेक्शन ऊपर को भी कर सकते हैं और इस तरह से ये प्लेट्स का डायरेक्शन नीचे को भी कर सकते हैं, जिस तरह से भी आप चाहें वो कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पर सेंटर में एक मार्क कर दूंगी जहाँ हमने नॉच लगाया था। अब यहाँ पर हमने छोटी-छोटी प्लेट्स बनानी है और पिन लगाते हुए सारी प्लेट्स को सेट करते जाना है। सो ये प्लेट्स की जो दूरी रहेगी वो हाफ इंच रहेगी।
तो सभी प्लेट्स हमारी हाफ इंच के गैप से इस तरह से आएंगे और जो इन प्लेट्स की चौड़ाई है वो भी हाफ इंच रहेगी। अब हमारी जो ये प्लेट्स हैं वो कितनी आएंगी वो मैं आपको बता देती हूँ। जितना भी हमारा रेडी आर्म होल है उससे एक इंच एक्स्ट्रा हमने ये टोटल रेडी करना है। सो देखिए सेंटर से यहाँ से मिलाते हुए रखेंगे और ये मैंने नाइन इंच पर इसका आर्म होल रखा है और लगभग आठ इंच पर हमारी फिटिंग आ जाएगी। तो एक इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है आर्म होल का। तो सारे फैब्रिक की मैंने इस तरह से प्लेट्स बना ली हैं। अब बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी ये प्लेट्स बनाते जाएंगे और इस साइड का आर्म होल भी हम नौ इंच रखेंगे क्योंकि हमने आठ इंच पर आर्म होल की फिटिंग लगानी है। सो सारी प्लेट्स को हम इसके बराबर ही सेट करेंगे, दोनों साइड से बराबर हमारी प्लेट्स आएंगी। अब आप देखिए दोनों साइड का जो हमारी प्लेट्स हैं वो रेडी हो चुकी हैं, आर्म होल हमारा बराबर है। इसके बाद हमने देखिए दूसरी स्लीव भी बिल्कुल इसी तरह से इसके बराबर रेडी कर ली है। सो यहाँ पर पिन लगाकर हमने अच्छे से सेट कर लिया है। इसके बाद हम आगे की तरफ जो कफ बनाएंगे उसके लिए हम सीक्वेंस फैब्रिक किस तरह से कट कर लिया है और इस फैब्रिक की जो चौड़ाई है वो मैंने लगभग साढ़े चार इंच ली है और जो इसकी लेंथ है वो स्लीव की मोरी के बराबर है। अब इसको हम आगे की तरफ बढ़ाते हुए लगा देंगे। अगर आपने स्लीव की लेंथ ज़्यादा रखी है तो आप इस तरह से स्लीव के ऊपर भी रखकर ये फैब्रिक इस तरह से पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हमने बैक नेक की जो राउंड पट्टी है वो कट कर ली है। अब इस पट्टी को यहाँ रखकर एक पैर की सिलाई लगाएंगे और छोटे-छोटे कट लगाकर इस पट्टी को हम पीछे की तरफ फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ पर हमने बैक जो फ्रंट वाला नेक है वो भी रेडी कर लिया है इस तरह से और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था यहाँ से हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। अब इस सीक्वेंस फैब्रिक को आगे की तरफ लाते हुए हम टर्न करेंगे। सो यहाँ पर हमारा नेक भी रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे और एक एक सिलाई हम दोनों साइड से लगा देंगे ताकि ये हमारा इससे सेट हो जाए। और यहाँ पर देखिए हमने बैक नेक की पट्टी भी लगा ली है। इसके बाद हम इसकी कंधी ज्वाइन करेंगे। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और रॉन्ग साइड बाहर की तरफ रहेगी। अब बैक नेक की पट्टी हम फ्रंट की तरफ इस तरह से लाकर फोल्ड करेंगे और हाफ इंच का दबाव लेकर दोनों कंधियों को हम सेट कर देंगे। तो लीजिए दोनों कंधियाँ हमने सिल दी हैं। इसके बाद हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर देखिए बैक नेक की जो पट्टी है उस पर भी मैंने एक अंदर की तरफ करके सिलाई लगा दी है। अब हम अपना घेरा लेंगे, जो घेरा हमने कट किया था। सो ये हमारा घेरा है। अब इस घेरे को हम अपने टॉप पार्ट की कमर से सेट करेंगे। तो दोनों की में सेंटर का मार्क कर लिया है हमने इस तरह से। अब दोनों मार्क को आमने सामने इस तरह से रखेंगे और जो हमारा घेरे का फैब्रिक है उसमें हमने प्लेट्स डालनी हैं। सो देखिए यहाँ से हम ये प्लेट्स हमारी जितना हमारा योक की विड्थ है नीचे वहीं तक आएंगी। अब यहाँ से हम बराबर मिलाते हुए रखेंगे और जहाँ से हमारा सीक्वेंस फैब्रिक है वहीं से हम छोटी-छोटी प्लेट्स डालेंगे यहाँ तक।
उसके बाद इसको हम आगे की तरफ बिल्कुल सीधा सिल देंगे इस तरह से। तो ये प्लेट्स हमारी कुछ इस तरह से सेट होंगी। सिर्फ ये प्लेट्स हमारी योक की विड्थ में ही आएंगी। यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं, इस तरह से हमने प्लेट्स बनानी है बिल्कुल। और जिस तरह से हम फ्रंट में प्लेट्स डालेंगे बिल्कुल उसी तरह से हम बैक वाले पार्ट में भी प्लेट्स डालेंगे, उतनी ही दूरी में हमारी प्लेट्स आएंगी। सो गाइज़, यहाँ कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से हम आगे की प्लेट डालेंगे बिल्कुल उसी तरह से बैक वाले पार्ट में भी प्लेट्स डालकर इस तरह से दोनों साइड से हम इसकी फिटिंग लगा लेंगे। तो लीजिए, यहाँ पर हमने दोनों साइड से प्लेट्स डालकर फिटिंग लगा ली है। तो इतनी हमारी कुर्ती रेडी हो चुकी है। अब आप प्लेट्स देख सकते हैं, प्लेट्स जो डाली हमने वो योक की विड्थ में डाली हैं। जितनी हमारी फ्रंट में योक है उतनी ही विड्थ में हमने फ्रंट और बैक में प्लेट्स डाली हैं। इसके बाद जो हमारी स्लीव रेडी हुई है इस तरह से उसको हम फिटिंग लगाकर अपनी कुर्ती से जॉइन कर देंगे। आप ये स्लीव फिटिंग लगाने से पहले भी लगा सकते हैं, यानी प्लेट्स सेट करने के बाद आप ये स्लीव लगाएं, उसके बाद आप इस कुर्ती में फिटिंग कर लें। सो मैं फिटिंग लगाने के बाद ही ये स्लीव लगाऊंगी। सो दोनों साइड से हम इसकी फिटिंग लगा लेंगे। और फिटिंग लगाने के बाद हमने दोनों स्लीव को इस तरह से अपनी कुर्ती के आर्म होल से सेट कर दिया है। अब आप देख सकते हैं इतनी कुर्ती हमारी रेडी हो चुकी है। अभी जो हमारा सीक्वेंस फैब्रिक जितना भी बचा था उसकी मैंने पाँच पाँच इंच चौड़ी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब इस पट्टी को हम नीचे डबल फोल्ड करने के बाद सेट कर देंगे। तो ये पट्टी की चौड़ाई लगभग डेढ़ दो इंच रह जाएगी। इस तरह से आप देख सकते हैं ये हमारी कुर्ती की जो बॉटम है उसमें हमने दो इंच की पट, चौड़ी पट्टी ये लगा दी है सीक्वेंस फैब्रिक की। और इस पट्टी में से जो फैब्रिक बचा था उसका मैंने मास्क बना लिया है। सो गाइज, मास्क का वीडियो भी मेरे चैनल पर मौजूद है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। सो ये मास्क किस तरह से बनता है जहाँ से आप डायरेक्ट सीख सकते हैं। और इस ट्राउज़र की वीडियो भी मैं पोस्ट कर चुकी हूँ, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, जहाँ से आप देख सकते हैं कि ये ट्राउज़र की कटिंग स्टिचिंग मैंने एक मीटर में कैसे रेडी किया है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो के रिगार्डिंग या कोई ऐसी बात जो मैं आपको अच्छे से नहीं समझा पाई हूँ, आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, जहाँ पर मैं आपको अच्छे से रिप्लाई करूँगी। सो मैं आपको फिर से बता देती हूँ, ये फुल dress मैंने ढाई मीटर फैब्रिक से बनाया है और हाफ मीटर से थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने सीक्वेंस लिया था, जिसको मैंने डिज़ाइनिंग के लिए और मास्क के लिए यूज़ किया है। आप मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट करने के लिए मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पेज पर भी फॉलो करें, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। और एंड स्क्रीन की जो वीडियो है वो भी देखना ना भूलें, डेफिनेटली आपको पसंद आएंगी। और मेरे चैनल पर विजिट करके आप वेलवेट की कुर्ती डिज़ाइन की वीडियो देख सकते हैं। इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.